हेलो एब्रीवन तो कैसे हैं आप सभी लोग मेरे खैल और उम्मीज से आप सभी लोग एकदम बढ़ियां और जब वर्जस्त होंगे और अपनी बाइलोजी बीस्टी के तैयारी बहुत जोर से कर रहे होंगे अगर आपकी तैयारी में कहीं थोड़ा सा भी लाइक कोई सी भी दिक्कत या परिशानी आ रहे हैं चाहे आप डीडियो इंट्रेंस एक्जामिनेशन की तैयारी करें यह जो चैप्टर है यूनिट ऑफ लाइफ ही बहुत ही इंप्टेंट है इसके हम बहुत सारी कोईशन करने वाले हैं चैप्टर वाइस कोईशन करेंगे चैप्टर वाइ लिखो के लिए कि यह a वाइव वाय लिंगल होने वाली और उस्क侵 डाउल ओड kर सकते हैं इस पीडियाफ में तर्गीट गुरुकुल के मुंबाइल एप से तो तर्गीट JebrtyGuru каж … औहीं को बता हूं कि डाउट इसा प्लाटफॉर्म है जहां पर आप को लखना वह और डी इसका डिस्क्रिप्शन में लिंक दिया गया होगा और इस पीडियेफ की भी लिंक आपको वहीं आप पर मिल जाएगी तो चली हम कुश्चन शुरू करते हैं हमारा कुश्चन पहला है तिक मैं यह भी बताऊंगा कि कौन सा कुश्चन बहुत ही इसको आप अपनी कॉपी पे लिखके उतार के रख लेना और एक्जाम के एक दिन पहले पढ़के चले जाना हो सकता है मेरे बताया है कि जो मोस्ट इंपोर्टेंट कुश्चन जिने मैंने बताया है उसमें से हूब हूँ सीम वही कुश्चन ऑप्शन के साथ मैच कर जा है तो रोबर्ट हुग ने की यह रोबर्ट ब्राउन की आण टाणी वान लेकी किसने की जो सेल की डिस्करवडी याद रखना उसे रोबर्ट हुगने की थी ठीक है इसके उदें चाहिए यह तो भी इनपोर्टी कोईश्चन बोलता है कि which is the largest in the human body human body में कौन सी से लार्जेस्ट है नर्व सेल मसल सेल ओबम ब्लॉड सेल तो इसका जुस करेक्ट अंसर होगा वह होगी ओबम सेल जो है वह लार्जेस्ट है ठीक हैं नींगल में प्लाखा है लें वसी बाइंद में नहीं होती है प्लास्मा में लेकिनी यही स्यम्प्ली कि जगा है है एनिमल की जगह प्लांट लिखा हो तो वहां पर प्लास्मा मेंब्रेन ना हो करके सेल वाल हो जाएगा इस कुष्ण को घुमा करके आप से भी पूझा सकता है आप पूझा गया था पिछले कुष्ण में आपसे क्या पता पूझा जाए कि प्लांट की सबसे आउटरमोस लेर क होती है तो जवाब होगा शेल वाल होती है ठीक है कुष्ण नमर फॉर की तरफ पढ़ेंगे हिंदी मीडियम बाले बिच्छे बगल साइड में यहां से देखते रहें उनके हिंदी प्लस में कुष्ण और आंसर लिखे हुए आप वहां से पढ़ सकते हैं मैं एक ही विशह म क्या फंक्षन होता है से जर्ल में ऐसelas क्या करता है सब्सेपहले हमें यह जानना पड़ेगा किरा अथ highway यहां पर यही ऑप्शन सही है और कोई दूसरा नहीं है प्रोटीन सिंथिस करते हैं अगर आपसे पूछा जाए कि राइबोजोम कहां पर बनते हैं तो राइबोजोम नुक्लियोलस में बनते हैं नुक्लियोलस एक सल ऑगनील है जो नुक्लियस के अंदर पाया जाता है ठीक है नेक्स कुछिशन की तरह हम चले कुछिशन नुमर फाइब में विच ऑगनील इस रिस्पंसफिल फोर दा शिंथिस ऑफ एटीपी इंदा सेल ऐसा कौन सा कोशिकी है सकौन सा कोशिका है जो एट कोशिशन नुमर 6 की तरफ चलेंगे यह पर पूछा गया है विच ऑगनील इस रिस्पॉंसफल फोर डी टॉक्सिफिकेशन ऑफ हार्मफुल सबस्टैंसेज इन सिल कोशिशन यह बोल रहा है कि विच ऐसा कौन सा ऑगनील है जो की डी टॉक्सिफिकेशन करने में मदद करता हमारे और जो भी टॉक्सिक खॉक्सिक सबस्टांसेज प्रजन संट उनको डिटॉक्सिफांस उनको व वेजफिक को मैं ऐसे सबस्टैंस में करदे या रिमुब कर दे ताकि वो सबस्टैंस सब्स्टिक ना रहे हो और सेट ना हो तो उसका कौन काम करता है परक्षीष कोश Shooting नुम्हीं सेबने हैं वीच इस द गॉल जी अपरेटर्स इनसे प्रॉटेज्ट का क्या फंक्शन होता है हमारे सिल में अपरेटर्स का फंक्शन होता है क्या होता है प्पंपेकस्ट प्रोशेशिंग ओप्शण d यह दहीं दिखीए प्रोटीन देखिए प्रोटीन मोडिफिकेशन इंड फंक्षन होता है गोल जी भाडि कर अन्स 라 had को किसी ने की यात तौण यह है तो एक हुआ कैमिलो गोल जी आध करो इसको लिखriteर कोंई कैमिलोगोट्स्थरी कोष्ण worlds और पूछ पूछा जाता ही जो पिसला question गया है यह पूछा जाता कि राइबोजों की discovery इस ने तहीं तो यूर्ज पेलाडे जी पूरा नाम आप लिएक्जाम पूरा ही लिख करके आता है । तो आप जोड़े के आता है तो यूर्फ पूरा नाम लिख करके आता है तो सवाथ नहीं क्वेशन समझ गया हूंगे आप लोग टीक है इस कोशन का अप्शन नमबर सी है अब मैं बता दूंब होता क्या है वैक्त लोग एक ऐसा सेल अगनील है जो कि सिर्फ प्लांट सेल में पाया जाता है अनिमल सेल में एविसेंट होता है और एक अगर हमारी यह प्लांट सेल है उ और यह बहुत सारी चीजह है जो आपको फुल कोर्स में पढ़ने को मिलेंगे अगर आप जाहर होगे एकदम अच्छे से हर एक टॉपिक को अपना क्लेयर कर पाऊ न तो अभी आप टार्गेट गुरू को लाइप डाउड़ करो वहां पर्चेस करो पढ़ना इस्टार्ट क है कि आप बहुत अच्छे से पढ़ करके उसे अपने अग्जाम के हर इक कोईशन को सही कर सकते हो इस कोईशन की सीरीज को पढ़ करके आप एक्जाम को निकाल पाऊगे लेकिन अगर आप कोर्स जोइन करते हो न मैं बच्चे जानना चाहेंगे सर आप यहां पर फ्री में ह यूट्यूब पर मिलना अच्छा अच्छा है वह असा नहीं खराब कंटेंट है लेकिन इसको पढ़ करके आप सिर्फ अपने एक्जाम को क्वालीफाइब कर पाऊगे अपनी रैंक नहीं बना पाएंगे अगर आपका रैंक आएगा तो आपको में कैंपस में पढ़ने को म पढ़ते हैं नाइन की तरब विच ऑगनिल इस रिस्पॉंसल फॉर सिंथेशिस ऑफ लिपिड इनसेल सेल में लिपिड की सिंथेशिस करने के लिए कौन सा ऑगनिल रिस्पॉंसिबल होता है इस का अंसर भी सबको पता हुआ और यह कुशन भी बहुत इंपोर्टन है अप् पूछा गया था है यहां पर लिपिड के लिए कौन होता है लिपिड के लिए होता है इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम कौन सा रॉफ इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम और जो स्मूथ इंडोप्लाजमिक रेटिकुलम है वह क्या सिक्रीट करता है ग्लाइको प्रोटीन ग्ल जो रिस्पॉंसिबल एक इसल में प्रोटीन बनी उसको बाहर ले जाने के लिए ठीक एक से दूसरी जाने के लिए से कौन सा अगनील है जो रिस्पॉंसिबल पता होगा इंडोप्लाजमी रिडिकुलम नेक्स्ट कुश्ण देखें विच इस लार्जेस्ट और इन वाडी और विच और इस लिए ब्रिकडाउन करने के लिए कौन रिस्पॉंसिबल है इसका क्याने का यह मतलब है अगर सिल है अगर सिल में कोई बी गंदगी कोई भी टॉक्सिक सब्स्टैंसे से बहुत सारी चीजे पड़े होंगी जिन कहां में है कोई काम नहीं है तो उनका ब्रिकड जो कि हाइड्रोलेटिक इंजाइम से फुलफिल होता है याद रखें आपको कुश्चन में भी आ सकता है कि किस ऑगनिल के पास हाइड्रोलेटिक इंजाइम प्रिजेंट होते हैं तो इसका भी ऑप्शन हो जाएगा लाइजोजाएम ठीक है कुशन नमबर 13 विच इसमाले स सबसे छोटी सेल कौन सी है और जिसका साइज कितना है वो जानना हमारे भी इतना जरूरी नहीं है वाट इस दर फंक्शन अब दस साइटोप्लाजम इन सेल बहुत अच्छा कुशन है कि हमारे सेल में साइटोप्लाजम का क्या फंक्शन होता है ठीक है तो यहाँ पर सेल ऑगनिल्स आ करके रहते हैं या फिर पड़े हुए या फिर रखे हुए ताकि वह एक स्पेसिफिक मैनर में और अपनी स्पेसिफिक वाले फंक्शन को पफॉर्म कर पाए मन यानि कि अगर नुकलियस को फंक्शन हो नुकलियस अपना अपने ही जगें पर और पफॉर्म कॉन सा ओगनिल है जो कि सेलेल मटेडियल के डाइजेशन के लिए रिस्वांसिबल है डाइजेशन बोला है यानि की लाइज़ोजोम्स ठीक है कुरिशन नुमर 16 रिखते हैं वाट वीचे स्वारी पढ़ने में दिखकत ही वाट इस दा फंक्शन ऑफ दा सिल वाल इन प्ला इस दा फंक्शन में में अगें और यहीं होता है ऑप्शन नंबर देखते हैं आगे क्या है ऑप्शन नंबर यहीं सही है आप देख लिए बता दिया वीच और इस इन जो कि रिस्पॉंसिबल कार्बो हाइडरेट बनाने के लिए वह भी प्लांट चल में तो याद रखें क से बनाती है हमारी क्लोरोप्लास्ट कर कोड़ो andra को थोटी क्या ऐए और थीज्टा थे क्रेया इस से आप टांगे से किंटरोसंगा ने वेयके हैं विच विच और प्रोकरेटिक सील्स में दोनों में प्रिजर्ट होता है क्या कोई बता सकता है कि क्या सही अंसरों का अंसर देखे भी न intra तो मैं आपको बता दू है जो दोनों स्परिजंट होता है लोगन याद रहें किई कर्ले दिखで युकरिटिक सेल में 70S ribosomes present होता है प्रोकारिटिक में और यहीं पे 80S present होता है कहां पे युकरिटिक सेल में लेकिन एक चीज़ और याद रहते हैं उनके अंदर 70S ribosomes present होता है अग्जांपल के दर पर मैं आपको बता हूं माइट्रोकॉंडिय और कलोरोप्लास्ट दो ऐसे सेल अगनिल हैं जो कि युकरिटिक में पाया जाते हैं और वह 70S ribosomes को कंटेंड करते हैं ठीक है कुश्चन नमर्ट 21 की दरफ चलते हैं कि वीच ऑगनिल इस रिस्मांसबल फॉर दा सिंतेशिस ऑफ दा मेजोर्टी ऑफ सेल्स एटीप इस कुश्चन का ऑप्शन हो जाएगा सी मीन से यहां पर बूला गया कि एसा कौन सफ ऑगनिल है जो सेल्ल में एटीप बनाने का फंक्शन करता है पाउर हाउफ सेल यानि की म बनाने का इननों तरीका थोड़ा से गलत किया कि कुश्चन ऐसा नहीं होना चाहिए कि कुश्चन कुश्चन कुछ इस प्रकार से होना चाहिए किस प्रकार की सेल में जो नुक्लियर मेंब्रेन बिल्ड डेबलप नहीं होती है इस प्रकार से कुश्चन करना चाहिए जिसका आंसर होना चाहिए क्योंकि प्रोक्राइटिक सेल में जो न्यूक्लियर मेंब्रेन होए न्यूक्लियस की वो डिसिंटिग्रेटेड होती है तूटी-टूटी होती हो और उनका जनेटिक में पूरा साइटोब्लास में ऐसे बिक्रा पड़ा होता है सबसे पहले मूबमेंट के लिए वर्क होता है ऐसे-ऑस करके बैक्टीरिया को मूब करने में और विलतक है अब डीटेज़्म्स में आपको बेरने ने को मिलेगा अच्छे से अपड़िये अफ्रके करें अपनी हार सब्सक्राइब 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 करते हैं मतलब कि हमारे सेल में जो भी टॉक्सिंस अनको डिटॉक्सिफाइब करने के लिए काम करते हैं जो मर उनके इन्दर है और 25 और विच टाइप असे गंडेंज बास लिए और वहरी और अलग होटे चीज़ करें है तो 10 की पर करना चाथे है तो यह आज के हुआ हमने आज 25 कुशन किया है किसके खेंगा अगर आप अपनी त्यारी करना चाहते हो डी डी लखनली इन्सीर्टि मैडि विशन लेना चाहते है तुछ आएं हमारे यहां पर अपको डाउलोड करें description में आपको link मिल जाएगा वहां से आप आपको डाउंडोड कर सकते हैं साथ ही साथ नो एक वह चाप गृरूप का लिंक मिलेगा उससे जॉइन करें आपको कोई भी शमस्या आती है कोई आपको किसी भी प्रकार का आउट है आप उसे वहापर पूस सकते हैं ठीक है और उसके बाद एक चीज़ और मैं बताना चाहू होती है सभी को पता होगा बायो टेकनलोजी के जो फर्स आप्टर बायो टेकनलोजी प्रॉसेस एंड प्रिंसिपल उसको स्टार्ट करने वाले हैं नेक्स्ट वीडियो में ठीक है थेंक्यू है थेंक्यू है नैस देव